नमस्कार बहुत स्वागत है आपका न्यूज स्टेट पर आपकी साथ मैं हूँ सुनाली सिंग सिध्य आपको इंदौर लिए चलते हैं जहां पर किंद्रे ग्रेमेंट्रेमिट्रा इस वक्त कारकटाओं को संबोधित करते हैं सुनें चाहे अमरीका जाए, जापन जाए, फ्रांस जाए, अफ्रीका जाए, इंग्लेंड जाए, ला हज्यारों हज्यारों लोग मोदी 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 के नारे लगाते हैं मित्रो ये जो मोधी मोधी के नारे विदेश में लग रहे न वो नरेंद्र मोधी जी के लिए नहीं लग रहे है वो भारतिय जनता पार्टी के लिए नहीं लग रहे हैं ये मोधी मोधी के नारे मालवा मध्यप्रदेश और भारत की 130 करोड़ की जनता के सन्मान में नारे लग रहे हैं मोधी जी ने हर खेत्र में भारत को आगे बढ़ाने का काम किया है विकास के काम इतने हुए है कि मैं गिनाने जाओ तो साथ दिन की भागवत सब्ता बिठा दे तो भी सूची समाफ्त नहीं होई पर अचतु मोधी जी ने इस देश को सुरक्सिट करने का काम किया है इस सोनिया मनमान की सरकार थी, यू पी ए की सरकार थी 4 से 14 तक आए दिन से आलिया मालिया जमालिया आते थे और घुलिया चला कर बम दमाके करकर चले जाते थे और कैंडर की सरकार उप्टक नहीं करती थी मोदी जी की सरकार आई पाकिस्तान को लगा फिर चे एक बार कर लेते हैं उरी और पुलवामा में उन्होंने स्यना के और सियार पीएप के जवानों पर हमला किया वो भुल गए कि यूपिये की सरकार नहीं है भाजपा वालों की सरकार है और मौनी बाबा मन मौन सिंग नहीं नरेंडर मोदी प्रधान मंतरी है नरेंडर मोदी पिडान पंद्रा ही दिन में पंद्रा ही दिन में सर्जीकल स्ट्राइक और एर्स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुस्तर आतंकवादियों की धचियां उडाने का काम हमारे सेना के जवानों ने किया मात आओ भाईयों बेनों मुझे बताओ एक कश्मीर हमारा है या नहीं है जोर से सबी लोग बोलो है या नहीं है दारा तिन सो सत्तर हट्टी चाहिए दी या नहीं हट्टी चाहिए दी अड़े बंटाधार स्रिमान बंटाधार आप और कमलनाथ दोनों मध्यपदेश के लोगों का वाद सुनलो मित्रो कॉंग्रेस ने सत्तर सत्तर साल से धारा तिन सो सत्तर को अपने बच्चे की तरह गोदी में पाल कर रखाता मध्यपदेश वालों ने दूसरी बार भारती अजंता पार्टी की सरकार बनाई और पांच अगस्त दोजार उन्नीस को मोधी जी ने दारा तिन सो सत्तर को समाप्त करकर कस्मीर को भारत के साथ जोड़ दिया एक कॉंग्रेस पार्टी और यूपिये उनके सारे दल दारा तिन सो सत्तर हटाने का विरोध करते थे मुझे बताओ भाईयो धारा तिन सो सत्तर समालने वाली कॉंग्रेस पार्टी को कोई वौट दे सकता है क्या जोर से बोले नाम बदले तो भी वौट दे सकते हैं क्या और जोर से बोलो दे सकते हैं क्या अरे अध्या में राम लल्ला कितने साल से टेंट के अंदर भी राजमान थी साड़े पांच सो साल से न जाने कितने अजिनत लोग सहीद हो गए मगर राम जन्मुवी पर मंदीर नहीं बनता था एक कॉंग्रेस पार्टी मंदीर के काम को लटका रही थी अटका रही थी भटका रही जी एक दिन सुवे मोदी जी के नेत्रुत में कॉट का फैसला आया और मोदी जी ने राम मंदीर का भूमी पुजन कर दिया में थी अहल्याबाई होलकर के बाद हमारे तिर्थो का पुनरोधार किया है तो हमारे नेता और प्रिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है चाहे राम मंदीर बनाना हो चाहे महा का लोक में सीवराजी को साथ में लेकर महा का लोक बनाना हो चाहे कासी विसोनात कॉरीडोर बनाना हो चाहे सोमनात का मंदीर सोने से फीर से बनाना हो नरेंद्र मोदी जी ने हमारे तिल्ठो का उतार किया है माताओ भाईयो बेनो तो आप केंड्रे ग्रहमंत्रे अमित श्राह को सुन रहे हैं बूत कारकरताओं का ये सममेलन और केंड्रे ग्रहमंत्रे अमित श्राह इस वक्त कारकरताओं से समबात करते वे नजर आ रहे हैं चुले बढ़ते हैं अगली खबर की ओर उजयन से अगली बड़ी खबार महाकाल